अद्विक को ब्लट कैंसर है, उसके माबाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की जरूरत है। डिस्क्रिपिशन में दियो हैं लिंक पजाएं और अद्विक की उमीद बनें। बिहार में विकास का दावा करने वाले लोग अब कहां बिल में घुसे हुए हैं। पिछले 16 वर्सों में इस डवल इंजन की एंडिये सरकार ने बिहार को फिसड़ी राज बना दिया। निती आयो के रिपोर्ट किया आई। बिहार में सियासी बवाल मज गया। क्यूंकि इस रिपोर्ट पर अगर हम नजर दोर आएं तो बिहार सबसे निचले पायदान पर है इस रिपोर्ट के आने के बाद ट्विटर से लेकर हर जगे नितीश कुमार पर निशाना साथने का दौट चल रहा है चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर रिपोर्ट क्या कुछ है निती आयोग ने सतत विकास लक्षियों के लिए सुचकांग भारत सुचकांग 2021 की रिपोर्ट जारी कर दी है इस रिपोर्ट में जहां पहले नंबर पर केरल है 75 अंक के साथ वहीं बिहार सबसे निचले पायदान पर है 52 अंक के साथ और बिहार से ठीक ओपर झारखंड है 56 अंकों के साथ निती आयोग को सरकारी थिंक टैंक भी कहा जाता है और इसकी रिपोर्ट को बड़ा सीरियसली लिया जाता है और जैसे ही इसकी रिपोर्ट आई उसके बाद सियासी बयान बाजी क्या कुछ चल रही है आईए सुनते हैं जवाब निती उसकुमार जी को देना पड़ेगा कि आखिर वो कौन सा डेवल्मेंट करते हैं और यह लाको लाक करोड का जो हमारा बजट होता है वो अखिर कहां जा रहा है यह नीती आयोग की सुचकांख है यह कॉंग्रस पार्टी ने कोई मन गरंत आरोप नहीं लगाया है या तो निती उसकुमार कहें कि यह मारा नीती आयोग बगवाश है कि हैं सरकार जानभूज कर ऐसा कर रही है यह भी उनको बताना पड़ेगा नहीं जो सोकॉल डवल्मेंट के नाम पर ब्रह्म फैराते हैं और अपने बजटी आकार के बढ़ने का ढोल पीटते रहे हैं इन कि इंसके और उसके बाद 15 साल राजट के घोटालों और अपरात कई कुसासन के बिरासत में बिहार में मानिये नितिश कुमार जी को जो सरकार मिली थी जो बिकास का नहीं बिनास का सरकार मिली थी जो बिहार को 25-30 साल पीछे ढखेला हुआ सरकार मिला था उसको मानियन नितिश कुमार जी ने धीरे धीरे पट्री पर अपने बिकास के बल पे लाये हैं बिहार में विकास का दावा करने वाले लोग अब कहां बिल में घुसे हुए है पिछले 16 वर्सों में इस डवल इंजन की NDA सरकार ने बिहार को फिसड़ी राज बना दिया ये हम नहीं का रहे ये राज़द आयोग का रिपोर्ट नहीं है ये केंदर सरकार निती आयोग की रिपोर्ट है जिसमें कहा गया है कि बिहार अंतिम पायदान में है विकास के मामले में अब कहां बिल में घुस गए विकास की बात करने वाले लोग आकर के मुँख खोले रिपोर्ट आने के बाद जहां हर ओर से नितीश कुमार पर निशाना साधा जा रहा है वहीं व्यंगात्मक अंदास में लालू प्रसाद यादव भी नितीश को बधाई देकर बहुत कुछ कह रहे हैं आए देखते हैं लालू प्रसाद यादव ने अपने ट्वीटर एकाउंट के जरिये क्या कुछ कहा है बधाई हो आखिरकार 16 वर्षों की बिहार नाशक मेहनत से नितीश ने बिहार को नीचे से टॉप करा ही दिया इसके अलावा तिजस्वी यादव ने भी अपने ट्वीटर एकाउंट के जरिये पूरे मामले पर नितीश सरकार पर निशाना साधा है नितीश कुमार जी की सत्ता लोलूप अधूर दर्शी नीतियों गलत निर्णयों अक्षम नित्रत्व के कारण बिहार लगातार तीसरे साल भी नितीयों के रिपोर्ट में सबसे फिसड़ी प्रदर्शन के साथ सबसे निचले पायदान पर है पिछली रिपोर्ट की तुलना में बेशक बिहार ने सुधार किया है लेकिन फिर भी दूसरे राजियों से तुलना करें तो बिहार अभी भी सबसे नीचे है देखना होगा कि जब अगली रिपोर्ट आती है तब बिहार की इस्थिती क्या कुछ रहती है इसी तरह से बिहार की हर खबर हम आपको दिखाते रहेंगे आप देखते रहिए बिहार तक